Hello and welcome to online school India for library science. एक बार फिर से आप सभी का online school India for library science में जोरदार स्वागत स्वागत है दोस्तों। मैं आपका दोस्त सुमेर सिंह कछावा, पुस्तकालय अध्यक्ष, आज एक ऐसे टॉपिक में आपको पढ़ाने के लिए आया हूं जिसका नाम है Inflibnet। दोस्तों Inflibnet एक नेशनल इंफॉर्मेशन सिस्टम और नेटवर्क है जो इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों कि इस टॉपिक से एक सवाल हमेशा एग्जाम में पूछा जाता है दोस्तों, क्योंकि ये इंडिया का जो है लाइब्रेरी लाइब्रेरी और इंफॉर्मेशन साइंस का नेटवर्क है और इस नेटवर्क से बहुत सारी यूनिवर्स बहुत सारी यूनिवर्सिटी जो लाइब्रेरीज है वो आपस में जुड़ी हुई है दोस्तों। तो आइए शुरुआत करते हैं आज का जो टॉपिक है जिसका नाम क्या है दोस्तों, Inflibnet है। जो भी इस समय मेरी क्लास को देख रहे हैं आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप सबसे पहले हमारी क्लास को लाइक करें, फिर उसके बाद कमेंट जरूर करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए दोस्तों, क्योंकि सब्सक्राइब करने के बाद आपको हर छोटी मोटी वैकेंसी के बारे में आपको वैकेंसी मिलती रहेगी दोस्तों। तो आइए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले जो भी विद्यार्थी इस क्लास को देख रहे हैं, आपको इस क्लास की जो कंप्लीट पीडीएफ हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। आप सभी से निवेदन है कि आप दिए गए डिस्क्रिप्शन में आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए दोस्तों। और जो भी विद्यार्थी किसी को कोई भी अपडेट के बारे में जानकारी चाहिए, information regarding the content, regarding the course, regarding the vacancies, you can just call me on my personal number. और इफ यू वांट टू, अगर आप चाहते हैं हमारा ऐप डाउनलोड करना चाहते हैं तो प्ले स्टोर में जाइए और आप, आप हमारा ऑनलाइन स्कूल इंडिया आप जो ऐप है इसको डाउनलोड कर दीजिए। तो सबसे पहले हम बात करते हैं आपका सिलेबस को लेकर। जैसा कि आपको पता है कि आपका जो सिलेबस है वो लगभग पांच पार्ट में बांटा गया और मैं हमेशा कहता हूं कि पांच पार्ट का मतलब होता है पांच रजिस्टर आपको मेंटेन करना है। तो आज हम ऐसे टॉपिक के बारे में चर्चा करने जा रहे हैं। हमारे टॉपिक का नाम है national information system and network. हालांकि जब हम पढ़ना शुरू करते हैं तो नेशनल इंफॉर्मेशन नेटवर्क बहुत सारे हैं, हमें निस्केर भी पढ़ना होगा, डेसीडॉक भी पढ़ना होगा, सैंडक, इनवीएस, लेकिन आज हम एक स्पेशल टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं जिसका नाम है Inflibnet। क्या नाम है दोस्तों? Inflibnet। क्योंकि मैंने अभी वर्तमान में आपके ध्यान रखना national information network total 25 plus network मैंने ऐप के अंदर पढ़ा है, क्योंकि सवाल कहीं से भी बन सकता है और जिस तरीके से लाइब्रेरी साइंस इंफॉर्मेशन साइंस में बदली है उसके बाद इंफॉर्मेशन नेटवर्क, इंफॉर्मेशन सिस्टम आजकल समय के हिसाब से जिस तरीके से टेक्नोलॉजी डेवलप हो रही है उससे संबंधित कई बार ज़्यादा परीक्षा के अंदर सवाल पूछा गया है। जैसे आप देखते हो इंटरनेशनल इंफॉर्मेशन सिस्टम में OCLC, तो अभी हाल ही में मैंने यूट्यूब पर OCLC पढ़ाया था, लेकिन मैं बता देता हूँ OCLC topic में से केवल एक टॉपिक OCLC में से KVS के अंदर चार सवाल पूछे गए थे। कितने सवाल पूछे गए थे? चार सवाल। जैसे इंटरनेशनल इंफॉर्मेशन सिस्टम OCLC है, लेकिन आज हम पढ़ने जा रहे हैं दोस्तों Inflibnet, ये भारत का और इंडिया का जो नेशनल इंफॉर्मेशन नेटवर्क सिस्टम है दोस्तों। तो आखिरकार भारत के अंदर जो है नेशनल इंफॉर्मेशन नेटवर्क की शुरुआत कैसे हुई थी, किसने सबसे पहले प्रयास किया था कि भाई भारत के अंदर भी जो इंफॉर्मेशन नेटवर्क आना चाहिए और स्पेशली लाइब्रेरी से संबंधित नेटवर्क आना चाहिए। तो थोड़ा सा हम जो है हिस्ट्री में जाते हैं, इतिहास में जाते हैं, जहां से इसकी शुरुआत हुई थी दोस्तों। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि यूजीसी ने अप्रैल 1988 में प्रोफेसर यशपाल की अध्यक्षता में एक विश्वविद्यालय पुस्तकालय नेटवर्किंग प्रणाली के विवरण पर काम करने के लिए एक समिति का गठन किया था। तो आपको ध्यान रखना है, सबसे पहले प्रयास किया था यूजीसी ने, और यूजीसी ने क्या किया था, एक कमेटी बनाई थी। क्या बनाई थी दोस्तों? एक कमेटी बनाई थी। और इस कमेटी का जो अध्यक्ष कौन थे, ये कमेटी बनाई थी आपके 1988 में, और इसके अध्यक्ष कौन थे दोस्तों? प्रोफेसर यशपाल जी। कौन थे भाई? प्रोफेसर यशपाल। तो कई बार हम सवाल भी आते हैं ना कि यशपाल समिति कब आई थी, तो यशपाल समिति आई थी 1988 में, 1988। जब हम कमेटी और कमीशन के बारे में हम पढ़ते हैं तो ये कई बार सवाल आता है कि भाई यशपाल कमेटी कब आई थी। तो यशपाल कमेटी हमेशा ध्यान रखना लाइब्रेरी को डेवलप करने के ऊपर जो है ये ज़्यादा जोर देती है। तो बात जब इंडिया के अंदर लाइब्रेरी और इंफॉर्मेशन नेटवर्क को जोड़ने के लिए सबसे पहले यूजीसी के द्वारा एक कमेटी जो है बनाई गई थी। उस कमेटी के जो अध्यक्ष कौन थे? प्रोफेसर यशपाल जी थे। उनकी अध्यक्षता में कि यूनिवर्सिटी लाइब्रेरी नेटवर्क सिस्टम को डेवलप करने के लिए एक समिति का डिवाइड किया था। यशपाल कमेटी का एक ही उद्देश्य था कि जो यूनिवर्सिटी लाइब्रेरी है उनके अंदर एक नेटवर्क है, उस नेटवर्क को डेवलप करने की उनके सबसे बड़ी महत्वाकांक्षा थी दोस्तों। तो सबसे पहले शुरुआत यूजीसी ने एक यशपाल कमेटी बनाकर उन्होंने शुरू किया था। तो UGC constituted a committee in April 1988। कई बार सवाल आता है कि यूजीसी ने एक कमेटी बनाई थी 1988 में under the chairmanship of professor Yashpal, ये प्रोफेसर यशपाल की अध्यक्षता में टू वर्क आउट, काम करने के लिए the details of a university libraries networking system, के यूनिवर्सिटी लाइब्रेरी नेटवर्क सिस्टम को डेवलप करने के लिए उन्होंने क्या बनाया था भाई, एक जो है क्या बनाया था, एक कमेटी बनाई थी, जो बाद में यशपाल कमेटी के माध्यम से या यशपाल कमेटी के नाम से जानी जाती है दोस्तों।
फिर development of an information and library network, फिर आखिरकार सूचना और पुस्तकालय नेटवर्क को विकास करने के लिए inter agency working group UGC उन्नीस सौ अट्ठासी की रिपोर्ट नामक समिति की रिपोर्ट दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठासी में प्रकाशित हुई थी, जिसमें सूचना और पुस्तकालय नेटवर्क की स्थापना के लिए परियोजना प्रस्ताव शामिल था। इस परियोजना रिपोर्ट को ब्लू डॉक्यूमेंट्स के नाम से जाना जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना। ये कई बार सवाल पूछा जाता है परीक्षा के अंदर। क्या आपको पता है कि यूजीसी ने लाइब्रेरी और इंफॉर्मेशन नेटवर्क, या फिर हम कह सकते हैं यूजीसी लाइब्रेरी नेटवर्क सिस्टम को डेवलप करने के लिए एक कमेटी बनाई। उस कमेटी की अध्यक्षता किसने की थी? उन्नीस सौ अट्ठासी में प्रोफेसर यशपाल जी ने की थी। फिर उन्नीस सौ अट्ठासी में जो ये यूजीसी की जो रिपोर्ट है, ये समिति जो है उन्नीस सौ अट्ठासी में प्रकाशित हुई और इस रिपोर्ट के अंदर ये कहा था कि भारत के अंदर आने वाले समय में सूचना और पुस्तकालय नेटवर्क की स्थापना के लिए परियोजना प्रस्तावित शामिल था। मतलब 1998 में जो यशपाल समिति आई थी, इसमें ये डिसाइड हो गया था कि आने वाले समय में जो है पुस्तकालय नेटवर्क की स्थापना करना जरूरी है। इस परियोजना रिपोर्ट को, जो ये रिपोर्ट बनी थी, इस रिपोर्ट का क्या नाम दिया गया था दोस्तों? ब्लू डॉक्यूमेंट रिपोर्ट नाम दिया गया था। The report of the committee entitled development of an information and library network report of the inter agency working group UGC 1988 was published in December 1988। और कब पब्लिश हुई थी? 1988 में पब्लिश हुई थी। Containing project proposal for the establishment of an information and library network, this project report is popularly known as blueprint. और इस रिपोर्ट को क्या कहा जाता है भाई? ब्लू डॉक्यूमेंट के रूप में जाना जाता है। किसे जाना जाता है भाई? ब्लू डॉक्यूमेंट के रूप में इसे जाना जाता है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, अब हम शुरुआत करते हैं। अभी तक तो हमने इसका इतिहास पढ़ा था, कहाँ से शुरू हुई थी और कब जो है कौन सी कमेटी में ये डिसाइड किया गया था कि भाई लाइब्रेरी और इंफॉर्मेशन नेटवर्क की शुरुआत होनी चाहिए। तो आज हम सबसे पहले नेटवर्क पढ़ने जा रहे हैं जिसका नाम है Inflibnet। और सबसे पहले सवाल आपके परीक्षा के अंदर यही आएगा दोस्तों कि what is the full form of INFLIBNET। तो Inflibnet की फुल फॉर्म क्या होती है दोस्तों? Information and library network. INFLIBNET की फुल फॉर्म क्या होती है दोस्तों? इंफॉर्मेशन एंड लाइब्रेरी नेटवर्क, जिसे केंद्रीय विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यूजीसी का ये स्वायत्त अंतर विश्वविद्यालय केंद्र है दोस्तों। तो पहला सवाल आपके सामने ये है कि what is the full form of INFLIBNET। तो Inflibnet की फुल फॉर्म क्या होती है दोस्तों? इंफॉर्मेशन एंड लाइब्रेरी नेटवर्क। ये जो एक यूजीसी का ही एक यूजीसी का एक ऑटोनोमस इंटर यूनिवर्सिटी सेंटर है। प्रोफेसर यशपाल समिति जो कब आई थी? उन्नीस सौ अठासी में आई थी, की सिफारिश के बाद, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्रोफेसर यशपाल जो है समिति की सिफारिश के बाद उन्नीस सौ इक्यानवे में स्थापित जो है डेलनेट को स्थापित किया गया और ये जीन ये जून उन्नीस सौ छप्पन में एक स्वतंत्र अंतर विश्वविद्यालय केंद्र बन गया था। तो आपको पता है कि उन्नीस सौ इक्यासी में एक कमेटी बनाई गई थी, यशपाल समिति, उन्होंने सिफारिश की थी। तो उनको सिफारिश के बाद Inflibnet की स्थापना कब हुई थी दोस्तों? तो Inflibnet की स्थापना हुई थी मार्च उन्नीस सौ इक्यानवे में हुई थी और जून उन्नीस सौ छियानवे में एक स्वतंत्र अंतर विश्वविद्यालय केंद्र बन गया था। तो information and library network INFLIBNET centre is an autonomous inter university centre for the university UGC and set up in March 1991। इसको उन्नीस सौ इक्यानवे में स्थापित किया गया। And after the recommendation of Professor Yashpal committee it became an independent inter university centre in June 1996। और इसे उन्नीस सौ छियानवे में जो बिल्कुल एक इंडिपेंडेंट इंटर यूनिवर्सिटी सेंटर बन गया था। कौन बन गया था? Inflibnet बन गया था, ध्यान रखना। तो Inflibnet की फुल फॉर्म क्या है और Inflibnet की स्थापना कब हुई और एक जो है इंडिपेंडेंट इंटर सेंटर यूनिवर्सिटी का ये कब बना था? 1996 में। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई। जनवरी 2013 में Inflibnet के अंदर गुजरात विश्वविद्यालय अहमदाबाद में अपने परिसर से इन्फोसिटी में अपने नवनिर्मित भवन गांधीनगर गुजरात में चला गया था। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो सवाल परीक्षा के अंदर आएगा कि Inflibnet का वर्तमान का जो है हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो Inflibnet का वर्तमान में जो हेडक्वार्टर कहाँ पर है दोस्तों? गांधीनगर गुजरात के अंदर है। लेकिन 2013 से पहले ये कहाँ था? अहमदाबाद में था। लेकिन 2013 के बाद अहमदाबाद से जो है ये इन्फोसिटी गांधीनगर में चला गया था। तो इन जनवरी 2013 INFLIBNET centre moved from its premises in Gujarat University Ahmedabad to its newly constructed buildings at Infocity Gandhinagar Gujarat. ये कहाँ पर भाई? गुजरात गांधीनगर के अंदर इसका जो हेडक्वार्टर स्थित हो गया था। तो 2013 से पहले इसका जो Inflibnet का जो सेंटर था वो अहमदाबाद था, लेकिन 2000 के बाद सन 2013 के बाद आफ्टर 2013 के बाद जो है ये सेंटर कहाँ चला गया भाई? गांधीनगर गुजरात में चला गया है दोस्तों। ठीक है, आगे बढ़ते हैं दोस्तों क्या information and library network INFLIBNET के अंदर विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यूजीसी का एक स्वायत्त अंतर विश्वविद्यालय के अंदर है। मार्च उन्नीस सौ इक्यानवे में स्थापित ये जून उन्नीस सौ छियानवे में इन्फोसिटी गांधीनगर गुजरात में अपने मुख्यालय के साथ एक स्वतंत्र अंतर विश्वविद्यालय केंद्र बन गया था। तो सीधी सी बात यह है कि जो ये Inflibnet है ये यूजीसी के द्वारा, ठीक है ना, यूजीसी का ही एक श्वेत एक ऑटोनोमस इंटर सेंटर है और जो ये जो है उन्नीस सौ इक्यानवे में इसकी स्थापना हुई और उन्नीस सौ छियानवे में क्या बन गया था, एक स्वतंत्र एक इंडिपेंडेंट सेंटर बन गया था, जो वर्तमान में कहाँ पर स्थित है भाई, गांधीनगर गुजरात में स्थित है। तो information and library network INFLIBNET centre is an autonomous inter university university centre of the UGC University Grant Commission setup in March 1991। ये कब कब सेटअप हुआ था? March 1991। It became an independent inter university centre in June 1996 with its headquarters in Infocity Gandhinagar Gujarat. और उनका हेडक्वार्टर वर्तमान में कहाँ है? इन्फोसिटी गांधीनगर गुजरात के अंदर है दोस्तों, ठीक है। अब हम बात करते हैं दोस्तों, जो भी इस क्लास को देख रहे हैं आप सभी से मैं ये कहना चाहता हूं कि प्रॉपर आप नोट्स बनाइए दोस्तों। कि देखिए नोट्स में बार बार फोकस इसलिए कह रहा हूं क्योंकि एग्जाम से पहले जो आपके सच्चे मित्र बेस्ट फ्रेंड जो होंगे ना आपके, वो आपके नोट्स ही काम आएंगे, ध्यान रखना। सब लोग जो वैकेंसी आने के बाद कॉलेज सिलेबस को पूरा करते हैं, लेकिन सिलेबस को पूरा करने से कभी भी आपका ध्यान रखना सिलेक्शन नहीं होता है। सिलेक्शन होता है रिवाइज और टेस्ट देने से सिलेक्शन होता है, ध्यान रखना। आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस कैसे आएगा? जब प्रॉपर आपका नोट्स बन जाएंगे, साथ साथ आपके रिवीजन होगा, साथ साथ आप टेस्ट देंगे, तब जाकर आपको ये सारी चीजें समझ में आएगी दोस्तों। इसके चार, इसके का मतलब क्या हो गया, Inflibnet। इसके चार क्षेत्रीय केंद्र है, चालीस क्षेत्रीय सूचना केंद्र है और सौ से अधिक दस्तावेज संसाधन केंद्र है दोस्तों, ठीक है ना भाई। तो it has four regional centre. तो ध्यान रखना है चार क्या है दोस्तों, रीजनल सेंटर है। चालीस क्या है भाई, secretarial information centre. Secretarial information centre का मतलब होता है क्षेत्रीय सूचना केंद्र। And more than hundred documentation document research centre, और सौ से ज्यादा उनके क्या है भाई, डॉक्यूमेंट रिसोर्स सेंटर है दोस्तों। तो परीक्षा के अंदर ये सवाल हमेशा पूछा जाता है कि Inflibnet has four regional centre, कि Inflibnet के वर्तमान में कितने क्षेत्रीय क्षेत्रीय केंद्र हैं। तो आपको ध्यान होना चाहिए कितने क्षेत्रीय केंद्र है दोस्तों, चार क्षेत्रीय केंद्र हैं। पहला है दोस्तों जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी नई दिल्ली, दूसरा है Indian Institute of Science Bangalore, तीसरा है जादव यूनिवर्सिटी कोलकाता और चौथा है यूनिवर्सिटी ऑफ पूना पुणे। तो आपको ध्यान रखना है, पहला है जहाँ जेएनयू नई दिल्ली है, ये इसका रीजनल सेंटर है Inflibnet का। दूसरा है आई sorry I I S Indian Institute of Science Bangalore, तीसरा है जादव यूनिवर्सिटी कोलकाता और चौथा है यूनिवर्सिटी ऑफ पूना जो पुणे में है। ये Inflibnet के चार रीजनल सेंटर है, कई बार परीक्षा के अंदर पूछा जाता है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद Inflibnet, Inflibnet, सॉरी, Inflibnet ने निम्नलिखित छह पुस्तकालयों में, कितने पुस्तकालयों में? छह पुस्तकालयों में दस्तावेज वितरण के अंदर, जिसको अंग्रेजी में कहते हैं डॉक्यूमेंट डिलीवरी सेंटर स्थापित किए। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये कई बार परीक्षा के अंदर पूछा जाता है कि Inflibnet के रीजनल सेंटर कितने हो गए? चार हो गए। कितने हो गए दोस्तों? चार हो गए। लेकिन आपको ध्यान रखना, परीक्षा के अंदर यह भी पूछा जाता है कि ध्यान रखना Inflibnet के द्वारा कितनी जो है लाइब्रेरी के अंदर जो है डॉक्यूमेंट डिलीवरी सेंटर स्थापित किया गया है। तो Inflibnet has setup document delivery centres at the following six library. ये छह लाइब्रेरीज हैं जहां पर जो है इन्होंने डॉक्यूमेंट, डॉक्यूमेंट डिलीवरी सेंटर खोल रखा है। पहला है दोस्तों आपके हैदराबाद यूनिवर्सिटी हैदराबाद में, दूसरा है B H U Banaras Hindu university Varanasi में, तीसरा है Indian Institute of Science Bangalore, चौथा है जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी नई दिल्ली, पांचवा है पंजाब यूनिवर्सिटी चंडीगढ़ और छठा है Tata Institute of Social Science, ये कहाँ पर है? मुंबई में। तो ये Inflibnet के द्वारा छह ऐसी लाइब्रेरी है जहां पर इन्होंने डॉक्यूमेंट डिलीवरी सेंटर खोल रखा है दोस्तों। तो ये छह यूनिवर्सिटी है जहां पर इन्होंने डॉक्यू Inflibnet वर्तमान में डॉक्यूमेंट डिलीवरी सेंटर चलाती है दोस्तों। अब हम बात करते हैं दोस्तों, कई बार सवाल पूछा जाता है कि Inflibnet एक एकेडमिक नेटवर्क है। एकेडमिक नेटवर्क का मतलब होता है जो है एजुकेशन इंस्टीट्यूट से जुड़ा हुआ है और इसके दो महत्वपूर्ण प्रोग्राम भी हैं and it has two important programs. Very important question है दोस्तों, ये कई बार पूछा जाता है परीक्षा के अंदर, चार ऑप्शन आएंगे वहां पर। तो Inflibnet क्या है दोस्तों? तो Inflibnet ध्यान रखना एक एकेडमिक नेटवर्क होता है और इसके दो बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण प्रोग्राम हैं। पहला जो प्रोग्राम है दोस्तों प्लानर है। क्या नाम है दोस्तों? प्लानर है। और दूसरे प्रोग्राम का नाम क्या है दोस्तों? कैलिबर है। क्या है दोस्तों? कैलिबर है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस चीज को आपको ध्यान रखना है। तो Inflibnet के दो प्रोग्राम है, एक तो है प्लानर और दूसरा क्या है दोस्तों? कैलिबर है। क्या है दोस्तों? कैलिबर है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं दोस्तों प्लानर। किसके बारे में दोस्तों? प्लानर के बारे में। तो आपको ये ध्यान रखना है कि प्लानर जो है ये Inflibnet का एक प्रोग्राम है जिसकी फुल फॉर्म क्या होती है? Promotion of library automation and networking in north eastern region, जिसकी फुल फॉर्म होती है प्लानर की। तो प्लानर की फुल फॉर्म क्या है दोस्तों? Promotion of library automation and Networking in north eastern region है। ये पूर्वोत्तर क्षेत्र में शैक्षणिक पुस्तकालयों के उत्थान के लिए आयोजित एक द्विवार्षिक सम्मेलन है। क्या है दोस्तों? एक आयोजित एक द्विवार्षिक सम्मेलन है दोस्तों। तो promotion of library automation and inform networking in north eastern region Planar is a bi annual conventional. ये क्या है दोस्तों? बाई एनुअल कन्वेंशनल है, organise to uplift academic libraries in the north eastern region. तो ये नॉर्थ ईस्टर्न में, नॉर्थ ईस्टर्न उत्तर भारत के अंदर वहां पर जो है Inflibnet का एक प्रोग्राम है जो पूर्वोत्तर क्षेत्र में शैक्षणिक पुस्तकालय के उत्थान के लिए आयोजित एक बाई एनुअल सम्मेलन है। तो प्लानर एक बाई एनुअल कॉन्फ्रेंस है, या कह सकते हैं, क्या कह सकते हैं, बाई एनुअल कॉन्वेंशन है, जिसका एक ही उद्देश्य है कि एकेडमिक लाइब्रेरी को कैसे डेवलप किया जाए। तो ये प्रोग्राम किसके द्वारा चलाया जाता है? Inflibnet के द्वारा, और इस प्रोग्राम का नाम है प्लानर। क्या नाम है दोस्तों? प्लानर। तो सबसे पहले पहला जो प्लानर का प्रोग्राम है 6 से 7 नवंबर 2003 को कई बार परीक्षा के अंदर पूछा जाता है, के दौरान North Eastern Hill University NEHU Shillong Meghalaya में आयोजित किया गया था। तो ध्यान रखना है कि फर्स्ट प्लानर जो प्रोग्राम है, सबसे पहले प्लानर जो प्रोग्राम है इसका आयोजन कहाँ हुआ था? 2003 में हुआ था। और कहाँ पर हुआ था भाई? शिलोंग में हुआ था। कहाँ पर हुआ था दोस्तों? शिलोंग में हुआ था। ठीक है दोस्तों, उसके बाद हम बात करते हैं ग्यारहवां प्लानर कन्वेंशन जो है 2018 त्रिपुरा यूनिवर्सिटी त्रिपुरा में 15 से 17 नवंबर 2018 को आयोजित किया था। ठीक है ना भाई, ये त्रिपुरा, त्रिपुरा यूनिवर्सिटी में 2018 में हुआ था। लेकिन पहला ये हमेशा पूछा जाता है परीक्षा के अंदर कि पहला जो प्लानर जो है ये कहाँ आयोजित हुआ था? तो 2003 में शिलोंग में आयोजित हुआ था। The first planar was held in North Eastern Hill University NEHU Shillong, Meghalaya during 6-7 November 2003 and 11th Planar Convention 2018 held at Tripura University, Tripura from 15 to 17 November 2018. तो प्लानर का पहला कन्वेंशनल शिलोंग में हुआ था और वो कब हुआ था दोस्तों? 2003 में हुआ था। कब हुआ था दोस्तों? 2003 में हुआ था। अब दूसरा जो है Inflibnet का जो प्रोग्राम होता है वो प्रोग्राम है कैलिबर। क्या नाम है दोस्तों? कैलिबर नाम है, ध्यान रखना। तो विश्वविद्यालय के सहयोग से देश के विभिन्न हिस्सों में Inflibnet के अंदर द्वारा आयोजित एक द्विवार्षिक सम्मेलन, ये भी क्या है दोस्तों?
प्लानर की तरह द्विवार्षिक सम्मेलन है। कैलिबर की फुल फॉर्म होती है convention on automation of libraries in education and research institute. Calibre को उन्नीस सौ चौरानवे में शुरू किया गया था। कब शुरू किया गया था दोस्तों? 1994 में इसको शुरू किया गया था। कब शुरू किया गया था? 1994 में इसको शुरू किया गया था। तो convention on automation of libraries in education and research institution Calibre, a biannual convention organized by the INFLIBNET Center in different parts of the country in collaboration with universities was initiated in 1994. तो ये सवाल कई बार परीक्षा के अंदर पूछा जाता है कि Inflibnet के द्वारा जो ये कार्यक्रम है कैलिबनेट, ये कैलिबनेट की शुरुआत कब हुई थी? तो कैलिबनेट की शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ चौरानवे में। कब शुरू हुई थी दोस्तों? 1994 में जो है इसकी शुरुआत हुई थी। कौन सा प्रोग्राम? कैलिबर का। तो पहला राष्ट्रीय सम्मेलन फर्स्ट जो है नेशनल कन्वेंशन कैलिबर कब आया था? अभी बताया था। कब आयोजित हुआ था? 1994 आयोजित किया गया था 19 और 20 फरवरी उन्नीस सौ चौरानवे को आईआईएम अहमदाबाद में। वेरी इंपॉर्टेंट, ध्यान रखना। पहला कैलिबर प्रोग्राम अहमदाबाद में आयोजित हुआ, लेकिन पहला कौन सा प्लानर कार्यक्रम जो ध्यान रखना 2003 शिलोंग में आया था, लेकिन पहला कैलिबर प्रोग्राम उन्नीस सौ चौरानवे में अहमदाबाद में हुआ था। लेकिन सम्मेलन का विषय पुस्तकालय स्वचालन था, लेकिन इस कन्वेंशन का जो थीम था वो था लाइब्रेरी ऑटोमेशन था। और कैलिबर 2020 का आयोजन 28 से 30 नवंबर 2019 को के आई I T Bhubaneswar Orissa में किया गया था। तो परीक्षा के अंदर हमेशा फर्स्ट हमेशा पूछा जाता है परीक्षा के अंदर, तो ध्यान रखना है फर्स्ट प्लानर कन्वेंशनल जो कहाँ हुआ था? शिलोंग 2003 के अंदर हुआ था, लेकिन फर्स्ट कैलिबर 1994 में अहमदाबाद में हुआ था। The first national convention Calibre 1994 was organized at I M, IIM Ahmedabad on 19 to 20 Feb 19 to 94 and the theme of the convention was library automation. Calibre 2019 was organized from eighteen seventeen, eighteen thirty, twenty-eight thirty to 2009 at KIIT Bhubaneswar, Orissa के अंदर ये शुरू हुआ था दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो कहने का मतलब ये है आपके ये दोनों प्रोग्राम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। और भारत में कैलिबर का आयोजन वर्ष में दो बार होता है। दो बार होने का मतलब समझ गए आप, क्योंकि कैलिबर क्या है दोस्तों? बाई एनुअल है। क्या है दोस्तों? बाई एनुअल है। तो इंडिया के अंदर साल में ये दो बार होता है। कितने बार होता है? दो बार होता है, क्योंकि कैलिबर एक ध्यान रखना बाई एनुअल कन्वेंशनल कन्वेंशन है, एक द्विवार्षिक सम्मेलन है। ये चीज आपको ध्यान रखना है।
इसके चार क्षेत्रीय के अंदर है। किसके चार क्षेत्रीय के अंदर है दोस्तों? इट आया है यहाँ पर Inflibnet के, जो भी हमने पढ़ा है। वापस एक बार देख लीजिए, चार रीजनल सेंटर है। जेएनयू हो गया, IIS Indian Institute of Science हो गया, जादव यूनिवर्सिटी हो गया और यूनिवर्सिटी ऑफ पूना जो है पुणे के अंदर है। तो Inflibnet के चार जो है क्या है दोस्तों, रीजनल सेंटर है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, देखिए दोस्तों, आप सभी लोगों के प्रेम और स्नेह से आज जो है हम बहुत जल्द एक साल के अंदर अंदर पचास हजार लाइब्रेरी साइंस के स्टूडेंट का हम परिवार, हम जो एक परिवार बनने जा रहे हैं। आज से एक साल पहले हमने राजस्थान लाइब्रेरियन ग्रेड थर्ड 2022 का हमने जो है एक बैच शुरू किया था। उसमें बहुत सारे जो लोग सेलेक्ट हुए, इसमें हमारी जो टॉपर रही थी नैन जो है नैना सैनी, जिनको थर्ड रैंक, ध्यान रखना पूरे राजस्थान के अंदर जो है थर्ड रैंक जो है उन्होंने हासिल किया था। और उसके अलावा हमारे राजस्थान के बैच से हमने 120 प्लस बच्चे हमारे यहाँ से सिलेक्शन हुए थे, जिसमें 460 जो है वैकेंसी थी। हमने पहले ही जो है प्रयास में हमने इतना शानदार रिजल्ट दिया है। और जो भी ये स्टूडेंट्स हैं इनको हमने एक ही बात की थी और आपको भी हम यही कह रहे हैं कि our guidance but your hard work, हमारा मार्गदर्शन और आपकी मेहनत बराबर आपकी सफलता रहेगी दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो आपको ध्यान रखना है कि जो है एकलव्य मॉडल रेजिडेंशियल स्कूल की जो आप तैयारी कर रहे हो, सेकंड फेज के अंदर आपको लाइब्रेरियन के 740 पोस्ट देखने को मिलेगी। मेरा आपसे यही विनती है कि आप जल्दी से जल्दी तैयारी में लग जाएं, ताकि आपको ध्यान रखना है जल्द, क्योंकि जैसे ही वैकेंसी आएगी दो से तीन महीने के अंदर अंदर आपका एग्जाम हो जाएगा दोस्तों। आगे हम इस टॉपिक को आगे लेते हैं और आप इस टॉपिक को अच्छी तरीके से पढ़ना, बढ़िया सा नोट्स बनाना, क्योंकि ध्यान रखना इस टॉपिक के बाद में कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस कराऊंगा जिसका आंसर आप सभी लोगों को देना है। तो Inflibnet का एक न्यूज़ लेटर भी है, उसके बारे में भी चर्चा करते हैं। Inflibnet की एक गतिविधियों के बारे में अकादमिक वातावरण में काम कर रहे पेशेवरों और पुस्तकालय और सूचना विज्ञान के छात्रों में जागरूकता पैदा करने के लिए Inflibnet एक न्यूज़ लेटर नामक एक त्रैमासिक न्यूज़ लेटर उन्नीस सौ पंचानवे से प्रकाशित किया जा रहा है। तो Inflibnet, Inflibnet ने सोचा कि कुछ एक ऐसा न्यूज़ लेटर के रूप में हम एक त्रैमासिक पत्रिका के रूप में शुरू करें। साल में जो है हर महीने, हर तीन महीने के अंदर एक बार प्रकाशित होती है, जिसका नाम है Inflibnet न्यूज़ लेटर, जिसका प्रकाशन कब से शुरू हुआ था दोस्तों? 1995 से, जिसका एक ही उद्देश्य है कि लाइब्रेरी और इंफॉर्मेशन साइंस में जो बच्चे इंटरेस्ट ले रहे हैं उनको हमेशा नई नई चीज़ें उपलब्ध कराने के लिए ये बनाया गया था।
To create awareness in the professional working in the academic environment and students of library and information science about the activities of INFLIBNET एक क्वार्टरली क्वार्टरली न्यूज़लेटर, ठीक है ना, एक त्रैमासिक न्यूज़लेटर जिसका टाइटल है INFLIBNET newsletter is being published since 1995। ये सवाल आता है कि INFLIBNET न्यूज़लेटर का प्रकाशन कब से शुरू हुआ था? तो कब से शुरू हुआ था प्रकाशन दोस्तों? 1995, 1995 से शुरू हुआ था दोस्तों। तो आज अभी हमने INFLIBNET का पार्ट वन, पार्ट वन पढ़ा है और अगले एक दो दिन के अंदर INFLIBNET का और भी बहुत सारे प्रोग्राम है, INFLIBNET से जुड़े और भी सारे रिसर्च है, शोध गंगा है, शोध गंगोत्री है, शोध शुद्धि है, और भी बहुत सारे जो है इससे जुड़े हुए प्रोग्राम है। लेकिन सेकंड पार्ट के अंदर हम इसको और ज़्यादा डीपली जो पढ़ेंगे। तो आज हम पहले पार्ट में यहाँ तक ही पढ़ेंगे। जो अभी तक हमने पढ़ा है उसके कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी से आंसर दीजिए आप, आंसर दीजिए आप कि the report of the UGC committee entitled Development of an Information and Library Network and report of the Interagency Working Group UGC 1988 is properly known as. UGC समिति की रिपोर्ट जिसका शीर्षक एक सूचना और पुस्तकालय नेटवर्क का विकास inter agency working group UGC 1988 की रिपोर्ट है, उसको किसके द्वारा लोकप्रिय बनाया गया था? जो ये रिपोर्ट बनाई थी इस रिपोर्ट को क्या नाम दिया था दोस्तों? इस रिपोर्ट का नाम दिया था ब्लू डॉक्यूमेंट। क्या नाम दिया था दोस्तों? ब्लू डॉक्यूमेंट नाम दिया था। अब हम बात करते हैं अगला कि INFLIBNET का मुख्यालय कहाँ पर है? Where is the headquarter of INFLIBNET? तो INFLIBNET का मुख्यालय कहाँ पर है दोस्तों? गांधीनगर गुजरात है। कहाँ है दोस्तों? गांधीनगर गुजरात है दोस्तों, ठीक है। अगला सवाल है निम्नलिखित में से कौन सा INFLIBNET का क्षेत्रीय केंद्र है? तो ध्यान रखना है INFLIBNET का क्षेत्रीय केंद्र ये भी है, ये भी है, ये भी है और ये भी है। तो इसका मतलब आपका ऑप्शन होगा A B C D are correct, ये चारों सही है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है दस्तावेज वितरण केंद्रों के रूप में कार्य करने के लिए INFLIBNET द्वारा पहचाने गए पुस्तकालय है। तो आपको बताया था INFLIBNET के अंदर छह ऐसे पुस्तकालय हैं जहां पर डॉक्यूमेंट डिलीवरी सेंटर है। वो कौन कौन से हैं दोस्तों? एक तो हो गया यूनिवर्सिटी ऑफ हैदराबाद और दूसरा हो गया आपके पंजाब यूनिवर्सिटी लाइब्रेरी, ए और डी। तो ए और डी कौन सा है? ये पहला ऑप्शन है। तो टोटल छह है, छह में से आपको ये दो है, ये लखनऊ यूनिवर्सिटी जिसमें डॉक्यूमेंट नहीं है, डॉक्यूमेंट डिलीवरी सेंटर नहीं है और गुवाहाटी भी नहीं है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है प्लानर 2003 में कहाँ आयोजित हुआ था? तो प्लानर जो है INFLIBNET का कार्यक्रम है, 2003 में सबसे पहले शिलोंग में आयोजित हुआ था। INFLIBNET news newsletter, INFLIBNET newsletter कब शुरू किया गया था? 1995 में, उन्नीस सौ पंचानवे में इसको शुरू किया गया था।
Inflibnet की फुल फॉर्म क्या होती है दोस्तों? Inflibnet की फुल फॉर्म होती है इंफॉर्मेशन एंड लाइब्रेरी नेटवर्क। ध्यान रखना, Inflibnet की फुल फॉर्म ये होती है, ध्यान रखना। Inflibnet वाज एस्टेब्लिश, Inflibnet को कब वे जो है डेवलप किया गया था, स्थापना की गई थी? मार्च उन्नीस सौ इक्यानवे में इसकी स्थापना की गई थी। और वर्तमान में Inflibnet के कितने क्षेत्रीय केंद्र हैं? तो वर्तमान में कितने क्षेत्र हैं दोस्तों? चार जो है Inflibnet centre है, ध्यान रखना। Inflibnet के प्रोग्राम है कौन कौन से हैं भाई? प्लानर और ये कैलिबर। तो ध्यान रखना Inflibnet के दो इंपॉर्टेंट प्रोग्राम होते हैं जिसका नाम है प्लानर और कैलिबर है, ध्यान रखना। फर्स्ट नेशनल कन्वेंस कैलिबर उन्नीस सौ चौरानवे वाज ऑर्गेनाइज। पहला जो राष्ट्रीय सम्मेलन है कैलिबर का उन्नीस सौ चौरानवे में कहाँ आयोजित हुआ था? वो आयोजित हुआ था दोस्तों अहमदाबाद के अंदर। कहाँ पर दोस्तों? अहमदाबाद के अंदर शुरू हुआ था। तो ये हमारे Inflibnet का पहला जो पार्ट था, जल्द हम इसका सेकंड पार्ट लेकर आएंगे with energetic, with new energy, एक नई ऊर्जा के साथ लेकर आएंगे। और जो भी विद्यार्थी एकलव्य मॉडल लाइब्रेरी, eklavya model school जो है कि वैकेंसी का इंतजार करें, हमने उनके लिए बता देते हैं कि हमने बिल्कुल ये कोर्स शुरू कर दिया है। और इस कोर्स में सबसे पहले हम वीडियो दे रहे हैं, वीडियो के नीचे पीडीएफ और पीडीएफ के नीचे हम टेस्ट दे रहे हैं, ताकि जो है आपको अच्छी तरीके से समझ में आ जाए। और एकलव्य मॉडल रेजिडेंशियल स्कूल का जो बैच है वो हमने नया शुरू कर दिया है। जो भी विद्यार्थी eklavya model school की तैयारी करना चाहते हैं, सबसे पहले हमारा ऐप को डाउनलोड कर ले जिसका नाम है ऑनलाइन स्कूल इंडिया। और आपको मेरे व्यक्तिगत रूप से अगर आपको मेरे से बात करनी है, इस नंबर पे आप कभी भी कॉल कर सकते हैं। और जो विद्यार्थी इसको लेना चाहते हैं आप इसको ले सकते हैं। और इसके अंदर हम पेपर वन और पेपर टू, ध्यान रखना पेपर वन और पेपर टू दोनों हमारा होगा। और अभी हम आपको ध्यान रखना रिकॉर्डेड क्लास दे रहे हैं, क्योंकि सबसे पहले आप रिकॉर्डेड क्लासेस करोगे और वैकेंसी के बाद इसी में हम क्या देंगे दोस्तों, लाइव क्लास देंगे। तो लाइव क्लास में क्या होगा, आपका रिवीजन हो जाएगा। अगर आपको किसी प्रकार का कोई डाउट है तो वो डाउट भी आपका कंप्लीट हो जाएगा दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो आइए आप सब मिलकर जो है एकलव्य मॉडल रेजिडेंशियल स्कूल की तैयारी करना शुरू कर दीजिए, क्योंकि ऐसा मौका आपको बार बार देखने को नहीं मिलेगा। 740 पोस्ट बहुत ज़्यादा होती है और जो ईमानदारी से तैयारी करेगा उसका 100% सिलेक्शन हो जाएगा दोस्तों। तो जल्द हम जो है इसको रिकॉर्डेड कोर्स पूरा करेंगे, उसके बाद जो टेस्ट सीरीज है, उसके बाद जो है हम आपके क्या कह सकते हैं लाइव क्लासेस शुरू कर देंगे, ताकि आपका जो है रिवीजन हो सके दोस्तों। लेकिन पहले आपको रिकॉर्डेड क्लास ही पढ़नी पड़ेगी, क्योंकि जब तक आप नोट्स नहीं बनाओगे तब तक आप जो है आपको कैसे पता चलेगा कि कौन सा टॉपिक कौन से पार्ट के अंदर है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, thank you very much, बहुत बहुत धन्यवाद। इस क्लास को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाले समय में और भी जो मैं अच्छे अच्छे वीडियो आपके लिए बना सकूं। और हमारा जो कोर्स है बिल्कुल पूरा बाइलिंगुअल है ताकि ऑल ओवर इंडिया के कोई भी विद्यार्थी पढ़ सकता है। Thank you for giving me such kind of love and affection. Thank you very much दोस्तों।